नमस्कार, घर में कपड़ों के रंग निकल गए हों या हल्के रंग हो गए हों या नए कपड़ों में रंग करना हो, इस तरह आसान तरीके से उनमें रंग करके नयापन दे सकते हैं। यह ब्लाउज़ है जिसका रंग कई जगह से हल्का पड़ गया है। इसी तरह सलवार, कुर्ता, पैजामा, पेटीकोट, चुन्नी या अन्य कपड़े ले सकते हैं। इनमें केवल पाँच या दस रुपए का एक कपड़े का खर्च आएगा। ध्यान रखें, सूती और सिंथेटिक कपड़ों के लिए रंग अलग होते हैं। यह रंग पंसारी के यहाँ रंग की दुकान से खरीद सकते हैं। रंग पक्के होने चाहिए, कच्चे रंग को पक्का नहीं कर सकते। ये सफ़ेद सूती वायल का टुकड़ा जिसे अच्छी तरह धोकर इसका स्टार्च निकाल लिया है। स्टार्च लगे कपड़ों में रंग अच्छे से नहीं चढ़ता। कपड़ा अगर नया है तो उसे धोकर अच्छी तरह से स्टार्च निकाल लें। रंगों में हानिकारक रसायन होने के कारण इन्हें घर के बाहर ही रंगें या खिड़की खोलें और एग्जॉस्ट चला रखें। मुंह में मास्क ज़रूर लगाएं। हमने लाल रंग लिया हुआ है ये, और यह है कपड़े धोने का सोडा। अगर सोडा नहीं है तो कोई भी साबुन का पाउडर ले सकते हैं, सोडे से झाग कम निकलता है। और यह है सादा नमक। इसके अलावा एक जोड़ी ग्लव्स या एक प्लास्टिक की बाल्टी रंग रंगे कपड़ों को पानी से धोने के लिए। अब सबसे पहले बाल्टी में थोड़ा पानी लेंगे और कपड़ों को गीला करने के लिए इसमें इस तरह से पहले दोनों कपड़े गीला कर लेंगे और इन्हें अच्छे से निचोड़ लें। इस तरह करने से कपड़े में रंग एक सा चढ़ेगा। अब पतीले में इतना पानी डालेंगे। इसके बाद जितने में कपड़े अच्छी तरह से डूबे रहें और इस पानी में उबाल आने तक इस पानी को गर्म करें। अब एक प्लास्टिक के कप में थोड़ा पानी लेंगे, इसमें वन फोर्थ चम्मच कलर डालकर घोर घोल कर रख लें। रंग ज़रूरत के अनुसार कम ज़्यादा ले सकते हैं। यहाँ हम रंगने का तरीका बता रहे हैं। अब पतीले के पानी में आधा चम्मच नमक डालें और इसे इस तरह से घोल लें। कपड़े को उलटने पलटने के लिए एक स्टील का चिमटा या लकड़ी की डंडी ले सकते हैं। अब इस पानी में घुला हुआ रंग डाल देंगे और इसे हिलाकर अच्छी तरह मिला दें। अब दोनों गीले कपड़े इस तरह से थोड़ा खोलकर इसमें इस तरह से डाल दें और इन्हें इस तरह चलाते रहें और बार-बार इस तरह इन्हें उलटते पलटते रहना है, जिससे रंग एक सा चढ़े, कहीं ज़्यादा या कम ना हो। और देखते भी रहें कि जितना चाह रहे थे उतना रंग चढ़ गया है या नहीं। अब इसे थोड़ा और उबाल लेंगे। इसके बाद इसमें पौन चम्मच सोडा डाल देंगे और चलाते रहेंगे। इससे रंग पक्का होता है। इसे करीब एक मिनट तक उबल, उबलने दें और उलटते पलटते रहें। इसमें रंग आ गया है इन कपड़ों में और इसके बाद हम स्टोव बंद कर देंगे। अब आधा बाल्टी पानी लेंगे और इसमें इस तरह से इन कपड़ों को पानी में डाल देंगे और अब इसके बाद हाथों में ग्लव्स पहन लेंगे ताकि हाथों में रंग ना लगे। इन कपड़ों को पानी से अच्छी तरह धो लें और निचोड़ कर अलग रखें। पानी में काफ़ी रंग निकल आया है। इस तरह से इसे फेंक देंगे और फिर से पानी भरेंगे और इसमें पहले जैसे धोकर पानी फेंक दें। यह क्रम तब तक करते रहें जब तक कपड़ों से रंग निकलना बंद ना हो। यहाँ पर हम यही दिखा रहे हैं अब यह पानी साफ हो चुका है। कपड़े अच्छी तरह से निचोड़ कर छाया में सुखाएं। ये देखें, रंग अच्छी तरह से चढ़ गया है इसमें। सूखने के बाद कपड़ों में रंग इस तरह से चढ़ गया है। ब्लाउज में पहले से दूसरा रंग था, इसलिए इसमें थोड़ा गहरा रंग आ गया है और सफ़ेद कपड़े में रंग इस तरह से आया है। सिले हुए कपड़े रंगने के बाद सिलाई का धागा सिंथेटिक होने के कारण इसमें रंग नहीं आया। ये देखें, इसके ये टाँके इस तरह से दिख रहे हैं। इसे निकालकर इसी रंग के धागे से तुरपाई कर लें और इस तरह घर में आसानी से रंग करें। धन्यवाद। नमस्कार।